आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Question में हमें बोला गया है सॉल्व करने के लिए इनइक्वालिटी को 3x plus two y less than equal to twelve and x greater than equal to one and y greater than equal to two को, ठीक है। तो यहाँ से अपन इसको डायग्राम से समझते हैं। सबसे पहले क्या करूँगा, इसको मैं इक्वल टू मान लेता हूँ, तो 3x plus two y is equal to twelve मान लिया, x is equal to one मान लिया और y is equal to two मान लिया। ओके, अब देखो हमें क्या मिला यहाँ से, अगर मैं इसका ग्राफ ड्रॉ करना चाहूँ तो ये हमारा एक स्ट्रेट लाइन है। ओके, अगर मैं कटिंग पॉइंट दो कोऑर्डिनेट निकालूँ तो at x is equal to zero अगर मैं इस पर पुट करूँगा तो y का वैल्यू समय क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे y का वैल्यू जीरो पुट करूँ तो उस समय x का वैल्यू क्या आ जाएगा, तो x हमारा क्या हो जाएगा, फोर। ठीक है, ये हमें पता है। अब देखो ये x इक्वल टू वन है, ये y इक्वल टू टू है, तो हमें दो कटिंग पॉइंट इसका मिल गया स्ट्रेट लाइन का, zero comma six and four comma zero. तो अपन इसको ड्रॉ करते हैं, तो देखो ये हमारा कोऑर्डिनेट एक्सिस रहा कुछ इस टाइप में। ठीक है, अब ये कोऑर्डिनेट एक्सिस में अपन को ड्रॉ करना है, तो ये हमारा एक्स एक्सिस है और ये हमारा वाई एक्सिस है। फर्स्ट कोऑर्डिनेट हमारा जीरो कॉमा सिक्स, मान लो जीरो कॉमा सिक्स हमारा यहाँ पे होगा। ओके, ये रहा हमारा जीरो कॉमा सिक्स। ठीक है, सेकेंड हमारा क्या है, फोर कॉमा जीरो। ठीक है, तो सॉरी ये जीरो कॉमा सिक्स नहीं होगा, ये वाई एक्सिस पे होगा जीरो कॉमा सिक्स, तो हमारा जीरो कॉमा सिक्स यहाँ पे होगा। ठीक है, ये हमारा रहा जीरो कॉमा सिक्स। अब जो दूसरा कोऑर्डिनेट है वो फोर कॉमा जीरो यानी कि एक्स एक्सिस पे, तो फोर कॉमा जीरो हमारा मान लो यहाँ पे है। ठीक है, इसको मैं बोल देता हूँ पॉइंट ए, इसको बोल देता हूँ पॉइंट बी, इन दोनों से मिलकर एक लाइन बनेगा, उसको मैं ड्रॉ, तो ये लाइन रहा। ठीक है, तो फर्स्ट को हमने ड्रॉ कर लिया। अब दूसरा लाइन क्या है, x equal to one y equal to two, तो x equal to one upon draw करते हैं सबसे पहले, तो x इक्वल टू वन हमारा कुछ इस टाइप में होगा लाइन। ठीक है, ये हमारा x इक्वल टू वन है मान लो, इसको मैं बोल देता हूँ x इक्वल टू वन। ठीक है, दूसरा क्या है, y इक्वल टू टू, तो y इक्वल टू टू लाइन मान लो हमारा ये रहा। ठीक है, अगर y इक्वल टू टू हमें ड्रॉ करना है तो कुछ इस टाइप में रहा हमारा, ये रहा हमारा y इक्वल टू टू। ठीक है, ये तीनों ड्रॉ कर लिया मैंने। अब देखो हमें क्या चाहिए, तो फर्स्ट वाले में बोला है कि x हमारा greater than equal to one होना चाहिए। ठीक है, तो x अगर greater than equal to one है, ठीक है, यानी कि हमारा रीजन कौन सा, प्रीफरेबल रीजन कौन सा हो जाएगा, तो x greater than equal to one यानी कि ये रीजन, ठीक है, ये रीजन हमारा प्रीफरेबल हो जाएगा। ठीक है, अब देखो दूसरा में क्या बोला है, तो y greater than equal to two बोला है, यानी कि y हमारा दो या दो से बड़ा होना चाहिए, यानी कि प्रीफरेबल रीजन कौन सा हो जाएगा, तो ये रीजन हमारा प्रीफरेबल हो जाएगा। ठीक है, ये ओके, तो ये रीजन इस लाइन के लिए ये प्रीफरेबल रीजन है। ओके, अब देखो फर्स्ट वाले के लिए यानी three x plus two y हमारा बोला है less than equal to twelve होना चाहिए, तो इसको अपन फाइंड आउट करने के लिए यानी कि हमारा इसके एबव होगा या इसके बिलो होगा, तो इसको फाइंड आउट करने के लिए अपन देखें तो इस लाइन के बिलो यानी कि ओरिजिन लाई कर रहा है जीरो कॉमा जीरो। अगर मैं जीरो कॉमा जीरो इसमें रख दूं, ठीक है, तो जीरो और जीरो यानी कि जीरो से बड़ा देखो ट्वेल्व है, तो ये सेटिस्फाई कर रहा है, इसका मतलब ये ओरिजिन वाला हमारा क्या हो जाएगा, ओरिजिन वाला रीजन हो जाएगा, यानी कि ओरिजिन इसको सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब इस लाइन के लिए हमारा क्या हो जाएगा, ये वाला प्रीफरेबल रीजन हो जाएगा, ठीक है, this is the preferable region. तो अपन देखें तो जो तीनों को कलर यहाँ पे बना रहा है, ठीक है, यानी कि तीनों का जो इंटरसेक्शन अपन देखें तो तीनों का इंटरसेक्शन कौन सा रीजन हो जाएगा, हमारा ये रीजन, ठीक है, बस ये रीजन हमारा क्या हो जाएगा, तीनों का इंटरसेक्शन रीजन। ओके, अगर मैं इसको बोल देता हूँ यहाँ पे सी, इस पॉइंट को डी और इस पॉइंट को ई, तो सी डी ई हमारा एक रीजन है जो इस रीजन को ड्रॉ करने पे आता है। ओके, तो हमारा इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो दिस रिप्रेजेंट, जो हमारा ऊपर में क्वेश्चन था वो रिप्रेजेंट किसको कर रहा है, तो रिप्रेजेंट अ ट्राइंगल, ठीक है, ए ट्राइंगल बी, सॉरी हमारा क्या था, सी डी ई, ठीक है, कौन से ट्राइंगल को, तो सी डी ई, तो सी डी ई को ये हमारा रिप्रेजेंट कर रहा है। ये हमारा फाइनल आंसर है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।